हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है मेरी चैनल Deepti Mishra Kitchen में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि अगर आपके बर्तन का जो स्टैंड है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है, उसमें काफ़ी ज़्यादा जंग के दाग लग गए हैं, तो बिना किसी मेहनत के और बहुत ही कम समय में आप उसे कैसे क्लीन कर सकते हैं। आप देख ही सकते हैं कि मेरे जो ये बर्तन का स्टैंड है इसमें काफ़ी ज़्यादा जंग के दाग लगे हुए हैं, क्योंकि मेरे यहाँ हार्ड वाटर की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। तो ये जो बर्तन का स्टैंड है काफ़ी जल्दी गंदा हो जाता है। तो मैं इसे क्लीन करने जा रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी मैं वही हैक शेयर करूँ जो कि मैं हमेशा इस बर्तन के स्टैंड पे अप्लाई करती हूँ, जिससे ये बहुत ही जल्दी क्लीन हो जाता है, वो भी बिना किसी मेहनत के। और इसमें हम ना ही सोडा और ना ही विनेगर का इस्तेमाल करेंगे, सिर्फ दो चीज़ों का इस्तेमाल करके इसे हम क्लीन करने जा रहे हैं। और आज जो मैं आपके साथ hacks शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही कमाल का hacks है। और अगर आपके बर्तन का स्टैंड भी इस तरीके से गंदा हो जाता है तो आप उसे बहुत ही आसान तरीके से क्लीन कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी न जाएं। तो फिर चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो बर्तन के स्टैंड को क्लीन करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक कटोरी में लगभग दो चम्मच नमक और आधा नींबू। तो नींबू का रस उसमें डालते हुए हम नींबू के ऊपर थोड़ा सा नमक लगा लेंगे और नींबू के अंदर भी रस रहना चाहिए और दोनों को रब करते हुए हमें स्टैंड पे लगा देना है और नींबू को भी दबाते रहेंगे ताकि उसका रस भी स्टैंड पे लग जाए अच्छे से। और यहाँ पे टोटल मैंने तीन नींबू का इस्तेमाल किया था पूरे स्टैंड में और लगभग तीन चम्मच नमक भी इस्तेमाल में आ गया था। तो इस तरीके से रब करते हुए पूरे स्टैंड पे नमक और नींबू हम अच्छे से लगा देंगे। पूरी सेल्फ पे हमें लगाना है नीचे तक, जहाँ जहाँ भी ये स्टैंड अच्छे से गंदा हुआ है तो वहाँ पे आप इसको थोड़ा ज़्यादा अच्छे से रब करते हुए लगाइएगा, पर नींबू और नमक हमें हर जगह लगाना है। और इस हैक से आप देखिएगा ये जो बर्तन का स्टैंड है काफ़ी अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा और चमकने लगेगा। तो अगर आपके बर्तन का स्टैंड जो है वो बहुत ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है तो आपको बहुत ही कम समय लगने वाला है। Hacks जो है ये बहुत ही कमाल का hacks है। मैं हमेशा इसी की मदद से अपने बर्तन के स्टैंड को क्लीन करती हूँ, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गंदा हो जाता है, थोड़ा सा पुराना भी है तो इसीलिए इसमें थोड़े से आपको जंग के दाग ज़्यादा दिख रहे हैं और इसको क्लीन करने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लग जाता है। पर अगर आपके बर्तन का स्टैंड इतना गंदा नहीं है तो यकीन मानिए वो बहुत ही अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा और साथ ही वो बहुत ही अच्छे से चमकने भी लगेगा। तो आप इस hacks को ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए यहाँ पे जो बर्तन का स्टैंड है मैंने इस पे अच्छे से नमक और नींबू लगा दिया है और अब हम इसको आधा घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो लगभग आधा घंटा हो गया है और अब हम इसको क्लीन करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पे डिश जेल ले रही हूँ, आप कोई भी कंपनी का डिश जेल ले सकते हैं। और पानी मैंने उसमें डाल दिया है।
यहाँ पे मैं तीन स्क्रबर का इस्तेमाल करके इसको क्लीन करूँगी। आप कोई भी स्क्रबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्क्रबर को हम इस तरीके से डिश जेल में डिप कर लेंगे और फिर उसके बाद हम पूरे स्टैंड को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो अब हमने यहाँ पे नमक और नींबू का इस्तेमाल तो कर ही दिया है, तो इसको ज़्यादा आपको रगड़ने की और बहुत ज़्यादा मेहनत करने की इसमें अब आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। और बस इस तरीके से हम इसको थोड़ा-थोड़ा क्लीन करेंगे ना, तो जितने भी जंग के दाग हैं वो सारे इसमें से हट जाएँगे और ये बहुत ही अच्छे से शाइन करने लगेगा और बहुत ही अच्छे से चमक जाएगा। और इसी तरीके की अगर आप भी किचन क्लीनिंग की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। और मैं पहले भी आपके साथ काफ़ी सारी किचन क्लीनिंग की वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ और आगे भी करती रहूँगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसी तरीके से हम डिश जेल की मदद से इसको अच्छे से रफ करते हुए क्लीन कर लेंगे। डिश जेल लगाने के बाद हम इसको साफ पानी से अच्छे से धो लेते हैं। तो मैं इसके ऊपर सारा मैं साफ पानी डाल देती हूँ और उसको क्लीन कर लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको पास से दिखाऊंगी कि ये कितने अच्छे से क्लीन हो गया है। और इसमें बहुत ही कम मेहनत भी लगी थी और बहुत ही कम समय लगा इसको क्लीन करने में। आपने पहले देखा ही था कि ये जो बर्तन का स्टैंड है ये काफ़ी ज़्यादा गंदा था, इसमें काफ़ी ज़्यादा जंग के दाग लगे हुए थे क्योंकि मेरे यहाँ हार्ड वाटर की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है और ये बर्तन का स्टैंड भी थोड़ा सा पुराना था, तो इसीलिए आपको काफ़ी ज़्यादा गंदा लग रहा होगा। और अब देखिएगा ये काफ़ी अच्छे से क्लीन भी हो गया है। तो पानी से धोने के बाद हम इसको एक कॉटन के साफ कपड़े से क्लीन कर लेंगे क्योंकि पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। पानी की वजह से ही इसमें जो है वो पहले जंग के दाग लग गए थे। तो अच्छे से क्लीन करने के बाद ही हमें इसमें अपने बर्तनों को सेट करना होगा। तो ये देखिए बर्तन का स्टैंड अब अच्छे से क्लीन हो गया है और इसमें आप देख ही सकते हैं कि अब जंग के दाग भी नहीं लगे हैं और कितने अच्छे से ये शाइन करने लगा है। तो इसको साफ़ करने में बहुत ही कम समय और बहुत ही कम मेहनत लगी है। और पहले आपने देखा था ना ये कितना ज़्यादा गंदा था। तो इस तरीके से आप भी अपने बर्तन के स्टैंड को बहुत ही कम समय में क्लीन कर सकते हैं। और अगर आपके बर्तन के स्टैंड में बहुत ही कम जंग के दाग लगे हैं तो उसको क्लीन करने में तो आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगने वाली है। यहाँ पे जो मेरे बर्तन का स्टैंड था ये काफ़ी गंदा हो गया था और थोड़ा सा पुराना भी है, इसीलिए मुझे थोड़ा सा समय लग गया था। और इस तरीके से आप भी अपने बर्तन के स्टैंड को आसानी से क्लीन कर सकते हैं। यह hacks कमाल का है, आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.